हिंदू धर्म में गुरु को बहुत महत्व दिया गया है और पहला गुरु जो है या ईश्वर है वो माँ है। मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव। और यहाँ से शिक्षा आरंभ होती है। और अंतिम जो लक्ष्य है मोक्ष, वहाँ तक गुरु की आवश्यकता होती ही होती है। संसार में किसी भी क्षेत्र में बिना उस फ़ील्ड के एक्सपर्ट के बिना हमारा काम नहीं चलता है। इंजीनियरिंग क्षेत्र में हो, वहाँ हमें एक्सपर्ट चाहिए। मेडिकल में है तो हमें वहाँ एक्सपर्ट चाहिए। यानी कि हर क्षेत्र में हमें कोई एक्सपर्ट चाहिए जो गु, जो गुरु का कार्य करता है। अब जब हम इन क्षेत्रों में किसी एक्सपर्ट को हम देख चाहते हैं या हम ढूंढते हैं तो फिर जो आत्मज्ञान रूपी जो महान लक्ष्य है उसके लिए हमें कौन सा गुरु चाहिए जो कि सदगुरु हो? यानी गुरु वो है कि जो ब्रह्मनिष्ठ हो और ब्रह्मक्षोत्रिय हो। ब्रह्मनिष्ठ का तात्पर्य है कि जो उस काल के अनुसार में उन श्रोताओं को जो जिज्ञासु हैं और को नहीं, जिज्ञासु को उनकी भाषा में उस काल के अनुसार में आत्मस्वरूप का बोध बौद्धिक रूप से करा दे, अपने उपदेशों के माध्यम से, अपने अनुभव के माध्यम से, उनकी शंका को दूर कर दे और फिर वो अपने अभ्यास से आगे को बढ़ें, अपने पुरुषार्थ से और भगवत कृपा से आगे को बढ़ते जाएँ। ब्रह्मनिष्ठ वो है कि जो ब्रह्म में समाया हुआ है, जो आत्मज्ञानी हो है, जिसने जन्म और मृत्यु के चक्र को तोड़ लिया है। तो ब्रह्मक्षोत्रिय और ब्रह्मनिष्ठ अगर गुरु है तो वही वास्तव में सदगुरु है। और उन्हीं गुरु को हमारे शास्त्रों में बार बार उनका पूजन किया गया है, उनका स्मरण किया गया है, उनको आदर दिया गया है, वो आराध्य माने गए हैं, उनको ब्रह्म स्वरूप माना गया है। गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरुदेवो महेश्वरो, गुरु साक्षात परम ब्रह्म, तस्मै श्री गुरुवे नमः। गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए। कबीरदास जी भी कह रहे हैं, बलिहारी गुरु आपनो जिन गोविंद दियो बताए। वहाँ तो कहा गया कि गुरु ब्रह्म, ब्रह्मा स्वरूप भी हैं और विष्णु स्वरूप भी हैं और महेश स्वरूप भी हैं और गुरु स्वयं ब्रह्म स्वरूप हैं। ब्रह्मा और ब्रह्म में अंतर है। ब्रह्म स्वरूप, ब्रह्म का तात्पर्य है पर ब्रह्म परमात्मा, निर्गुण निराकार के रूप में, जो कि सगुण साकार के रूप में, मूर्त रूप में गुरु हमारे सामने अवतरित हुए हैं।
कबीरदास जी कहते हैं कि भगवान और गुरु अगर दोनों अगर अगर खड़े होंगे तो माना अगर मैं सुबह दरवाज़ा खोलूं और सामने दोनों खड़े हो गए, गुरु भी हैं और भगवान भी हैं, गोविंद भी हैं और गुरु भी हैं, तो मैं सबसे पहले गुरु के चरण को छूऊँगा, क्योंकि गोविंद का मुझे अता पता नहीं था, मुझे अपने आत्मस्वरूप का बोध का अता पता नहीं था। जो मेरे हृदय में जो अंतर्यामी है उसको जनाने के लिए, उन, उनको ज्ञात कराने के लिए जो गुरु हैं वो अगर नहीं होते मैं ईश्वर को नहीं जान सकता। तो मैं सबसे पहले अपने गुरु के चरणों को स्पर्श करूंगा। गुरु को ब्रह्मा विष्णु महेश के रूप में क्यों कहा गया है, इतनी बड़ी उपाधि क्यों दे दी है? क्योंकि गुरु अपने जिज्ञासु शिष्य शिष्य को पहले क्या करता है, ब्रह्मा का रूप लेकर करके उसके हृदय अपने उपदेशों के माध्यम से, अपने वाणी के माध्यम से, अपने आचरण के माध्यम से, अपनी भावनाओं के माध्यम से पहले गुरु उसके हृदय में बीज बोते हैं शुभ संस्कारों का। ब्रह्मा जी का कार्य क्या है? सृष्टि का उत्पादन करना है ना, यानी कि जो सृष्टि है उसकी वृद्धि होती है। तो गुरु भी अपने शिष्य के हृदय में वो शुभ संस्कारों की वृद्धि, बीज के बीज बोते हैं, दैवी गुणों के बीज बोते हैं, क्योंकि आत्मज्ञान की ओर बढ़ने का पहला कदम यही है। और वो केवल बोते ही नहीं है, सृष्टि ही नहीं करते हैं, विष्णु भगवान पोषण भी कर रहे हैं ना साथ में। ब्रह्मा का सृष्टि करते हैं और विष्णु भगवान पोषण ना करें और महेश अगर संहार ना करें असुरों का, तो सृष्टि में सृष्टि अस्त व्यस्त हो जाएगी। इसके बाद में गुरु फिर उसके हृदय में ही जो शुभ संस्कार की जो खेती हुई है, जो वृद्धि हुई है, उसका फिर वो पोषण करते हैं। यानी बीज बो बो करके छोड़ते ही नहीं है। ये क्रम अलग अलग नहीं है, बल्कि तीनों इकट्ठे चलते हैं। यानी बार बार उसको उपदेश दे करके, बार बार अपने जिज्ञासुओं को, जिज्ञासु साधु साधकों को बार बार उनको उनको प्रेरित करते हैं, उनको उकसाते हैं sadhna करने के लिए, सहायता करते हैं उनकी, जिससे कि उनके भीतर के जो शुभ संस्कार हैं उनकी वृद्धि हो जाए, जो खेती है वो उसमें हरियाली आ जाए। तो यहाँ पर गुरु फिर उसके उसके भीतर अदृश्य रूप से विष्णु का अभिनय करते हैं।
अब खेती हो रही है, बीज बो दी हैं शुभ संस्कारों की, उसमें वृद्धि भी हो रही है, लेकिन स्वाभाविक है अगर खेती अगर हो रही है तो उसमें बीच में खरपतवार भी आएगा, घास फूस भी आएगा ना, उसमें कांटे भी आएँगे, यानी जो हमें नहीं चाहिए वो भी उसमें बीच में आ जाएँगे, सतह स्वाभाविक है। इसके लिए फिर भगवान, गुरु भगवान फिर महेश का कार्य करते हैं। महेश का अभिनय कर करके अपने उपदेशों के माध्यम से, अपनी अपनी प्रेरणा के माध्यम से और साधक के का जो प्रयास है उसके माध्यम से उसके भीतर से फिर वो अशुभ संस्कारों का संहार करते हैं। शुभ संस्कारों की तो वृद्धि होती है और अशुभ संस्कार महेश्वर के माध्यम से, भगवान शिव के माध्यम से इनका संहार होता है। अर्थात जो आसुरी गुण हैं वो निकलने लग जाते हैं धीरे धीरे, या कहें कि वो उनमें परिवर्तन होने लग जाता है। जो आसुरी गुण हैं वो दैवी गुण में परिवर्तित हो जाते हैं, ये भी कह सकते हैं। गुरु साक्षात परम ब्रह्म, और इसके बाद में परब्रह्म क्यों कहा गया है? भक्त स्वयं अब अनु, अपने में अनुभव करता है कि मेरे भीतर गुरु ब्रह्मा का रूप लेकर करके, विष्णु भगवान का अभिनय कर करके, महेश का अभिनय कर करके, जो मेरा जो चेतना है उसमें विस्तार हो रहा है और धीरे धीरे जैसे जैसे वो दैवी गुण की वृद्धि होती है तो फिर वो स्वयं अपने भीतर, जैसे कि आकाश में पूनम का चाँद अभी तक घने बादलों के से ढका हुआ था या सूरज घने बादलों से ढका हुआ था, अब ये हटने पर जो घने बादल क्या हैं वो अशुभ संस्कार हैं। जब वो हटने लग जाते हैं तो उसके हृदय रूपी आकाश में ही प्रखर सूरज का उदय होने लग जाता है, जो कि पहले से विद्यमान था। आकाश में सूरज पहले से विद्यमान है, पूनम का चाँद पहले से विद्यमान है। तो प्रखर चांदनी के रूप में या प्रखर सूरज के रूप में जब उसके हृदय के भीतर में आत्मा आत्मा का उदय हो जाता है तो फिर वो ब्रह्म स्वरूप अपने अपने ब्रह्म स्वरूप को जान लेता है या उसका अनुभव कर लेता है। और ये सब किसकी कृपा से हुआ है? गुरु महाराज की कृपा से। जब वो ये जान लेता है कि मैं आत्मस्वरूप हूँ, अहम ब्रह्मास्मि का जब उससे प्रैक्टिकल अनुभव होने लग जाता है, फिर उससे ये ज्ञात होता है कि आत्मन में या ब्रह्मा, ब्रह्म में और गुरु में कोई अंतर नहीं है। ब्रह्म तो निर्गुण निराकार है, लेकिन गुरु सगुण साकार के रूप में मेरे सामने अवतरित हुए हैं और ये मेरा अहोभाग्य है, क्योंकि गुरु की प्राप्ति अगर ब्रह्मनिष्ठ और ब्रह्मक्षोत्रिय गुरु की प्राप्ति हो जाए तो तीनों लोकों में इस समस्त भौतिकता के बीच में जो महान उपलब्धि है वो है गुरु की प्राप्ति होना।
उसके सामने तीनों लोगों का जो ऐश्वर्य वो फीका पड़ जाता है। एक और सूरज है, एक और आपके दृश्य हैं सूरज के, अनंत दृश्य हैं, अनंत। बड़ी फ़ाइल बना ली है जो फोटोग्राफ्स लिए हैं। जितने भी दृश्य हैं वो सूरज के सामने सब फीके पड़ जाते हैं। इसीलिए हमारे शास्त्रों में, हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में गुरु को बहुत महत्व दिया गया है। और इसीलिए हमारे जो विद्यालय हैं, छोटे विद्यालय हैं या घर में माता पिता हैं या गुरु हैं, आचार्य हैं, उनका आदर करने की जो प्रक्रिया है वो हमें बचपन से सिखाई जाती है।